कोई जाने के लिए तैयार ही नहीं होगा।
Opposition Unity में कई बाधाएं हैं ना।
मीटिंग तो फेल होना ही था और आगे भी ये मीटिंग फेल होगी।
कोई जाने के लिए तैयार ही नहीं होगा। ये सोच रहे हैं कि हम अप, अपने आप को सोच रहे थे कि हम नेता बन जाएंगे सबके। क्यों इनको कोई नेता मांगेगा भाई? चाहे तृणमूल हो, चाहे कांग्रेस हो, चाहे ये के, ये केसीआर हो, चाहे जो भी हो, इनको क्यों नेता मानेगा? आइए इसीलिए सोच लिए कि हम बैठक रखेंगे पटना में, सब आ जाएगा। कोई आ नहीं रहा है, इसीलिए कैंसिल करना पड़ा। इनको समझ जाना चाहिए साहब। ये सब वैसे पहले भी हमने कहा था कि ये सब शगुफा है, ये क्या एकता, विपक्षी एकता, ये सब शगुफा है, इनका घूमना शगुफा है। ये जानते हैं कि कुछ होने जाना नहीं है, जो भी समझदार है जानता है कि कोई होने, कुछ होने जाना नहीं है। अलग अलग पार्टियां हैं, कोई किसी को नेता मानने को तैयार नहीं। ये ये सब जो कवायद कर रहे हैं ना, ये कवायद इसलिए कर रहे हैं ताकि इनकी ये नाकामी पर से लोगों का ध्यान हटे।
अब ये उन लोग का इंटरनल मामला है, कौन आ रहा है कौन नहीं आ रहा है। देखिए, इसकी एक बहुत गंभीर कहानी सुनिए। अब आप कहाँ मीटिंग करेंगे, पटना में कहीं और, ये मेरा विषय नहीं है। Opposition Unity में कई बाधाएं हैं ना। क्या ममता जी कांग्रेस को स्वीकार करेंगी बंगाल में? क्या तेलंगाना में भारतीय राष्ट्र समिति राव साहब स्वीकार करेंगे कांग्रेस को? क्या राजस्थान, मध्य प्रदेश में, छत्तीसगढ़ में विपक्ष की पार्टियों को कांग्रेस स्वीकार करेगी? और असल लड़ाई तो प्रधानमंत्री की है ना, आप जानते हैं ना। नीतीश बाबू भी परोक्ष रूप से पर्दे के पीछे ख्वाब पाले हुए हैं, बाकी लोग ख्वाब पाले हुए हैं। क्या ममता जी, क्या बाकी लोग, और राहुल गांधी तो सदाबहार उम्मीदवार ही हैं कांग्रेस पार्टी के। मोटी बात यह है जानना जरूरी कि ये देश अब देवेगौड़ा जी और वीपी सिंह और इंदर गुजराल से बहुत आगे निकल गया है। अब ये देश स्थायी सरकार चाहता है, ये देश प्रभावी स्थायी नेतृत्व चाहता है, जो narendra modi ने करके दिखाया है। तो स्थायी सरकार हो, ये देश की जनता जानती है, उनके हित में है। जब सरकार स्थायी होती है और नेतृत्व मजबूत होता है तो धारा 370 समाप्त होती है, भारत दुनिया की पांचवी इकॉनमी मिलती है, गरीबों का कल्याण होता है और भारत दुनिया के सामने सम्मान से खड़ा होता है। और बाकी जो पूर्व का इतिहास देख लीजिए, ये लोग जोड़ तोड़ के सरकार बनाते हैं, सरकार चलती कितने दिन है आप भी जानते हैं, और आगे कितने दिन चलेगी, इनमें उठा पटकने कोई गारंटी है क्या? तो भारत की राजनीति अब इस स्वार्थ पूर्वक गठबंधन से बहुत आगे निकल गई है।
ये मीटिंग तो फेल होना ही था और आगे भी ये मीटिंग फेल होगी।
और क्या Nitish कुमार को मालूम नहीं था कि राहुल गांधी विदेश यात्रा पर जाने वाले हैं? क्या राहुल गांधी को टीएमसी और टीएमसी या अन्य दलों की व्यस्तता की जानकारी नहीं थी? देखिए, कोई दल जो है वो Nitish कुमार को नेता मानने के लिए तैयार नहीं है और यही कारण है कि ये मीटिंग कैंसिल हुई और आगे भी कैंसिल होगी। तो इसलिए राहुल गांधी ने इनकार कर दिया विदेश यात्रा, तो अचानक तो विदेश गए नहीं भी। Nitish कुमार दिल्ली गए थे मिलने खड़गे साहब से और राहुल गांधी से, और मिलने के बाद डेट तय हुआ, फिर कैंसिल क्यों हो गया? और सीपीएम के सीताराम येचुरी से मिलकर डेट तय हुआ, स्टालिन से मिलकर डेट तय हुआ। आगे भी जब मीटिंग होगी तो देखेंगे आधे लोग इसमें आएंगे नहीं।